लेकि महा गठवंदन में महा फूट है जब से सरकार बनी है ये बेमेल गठवंदन है एक दूसरे की पुरानी यादें और पुराना बदला एक दूसरे से चुकाने में ये लोग लगे हुए है जब से सरकार बनी तब जो जेरियू के नेता है और आरजेडी के नेता है ये विवाद पूरी सरकार के ऊपर सवाल उठाया और धिकारियों पर सवाल उठाया अब उन्होंने इस्तफा दे दिया है उससे पहले जप्ता निन सिंग जी ने ये बियान दिया था जी वो 23 में तिजस्वी यादव मुखमंत्री बनेंगे और नितिश जी दिल्ली जाएंगे इसी वज़ा से ये विवाद बढ़ गया महा गटबंदन में महा फूट हो गई है ये लोग आपस में किसी भी मुद्दे पड़ एकमत नहीं और राज़त के निता बार बार नितिश कुमार जी को केंदर में भेजने की बात कर रहे हैं और यहाँ पर तिजस्वी यादव को सब्ता सौपने की डिमांड कर रहे हैं इससे साफ जाहिर है कि बेमेल गठबंदन है और ये सरकार आपस के मतवेद से उबर नहीं पा रही है जो बात जमीन के नीचे थी अब वो बात जमीन के उपर आ गई है कि कृशिमंत्री का इस्तफ़ा बिहार की राजनीत में भूचा लाने वाला है